Rosemary water के बारे में हम सबने बहुत सुन रखा है, लेकिन इस बारे में जितना पढ़ते हैं कंफ्यूजन उतनी ही बढ़ती जाती है। आज की इस वीडियो में मैं dr madiha bhayani ने आपको एक नहीं बल्कि ट्वेल्व, बारह ऐसे क्वेश्चंस के आंसर किए हैं जिससे आपकी सारी कंफ्यूजन दूर होने वाली है। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप किए बगैर देखिएगा, और अगर कोई क्वेश्चन मुझसे रह गया है तो आप मुझसे नीचे कमेंट में आके जरूर पूछ सकते हैं।
सबसे पहला सवाल, लोग पूछते हैं कि क्या हम सिर्फ इसे फ्रेश रोजमेरी लीव से बना सकते हैं? तो जी नहीं, आप इसको ड्राइड रोजमेरी लीव से भी बना सकते हैं, चाहे तो फ्रेश हो या ड्राइड हो, दोनों की पोटेंसी बिल्कुल एक जितनी है और दोनों सेम बेनिफिट देते हैं। सवाल नंबर दो कि इसे बनाने का प्रॉपर तरीका क्या है और क्या प्रपोर्शन है। यहाँ पे मैंने तकरीबन डेढ़ कप के करीब पानी ले लिया है। ये वही कप है जो हम चाय पीने के लिए इस्तेमाल करते हैं। डेढ़ कप लेने का मकसद यहाँ पे ये था क्योंकि जब ये अच्छे से बॉईल होगा तो ये आधा रह जाएगा और एंड में मैं आपको दिखाऊंगी ये कितना बना है। ये जितना भी बना है ये वन वीक के लिए सफिशिएंट है। तीसरा बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है कि क्या इसका कलर चेंज होता है कि नहीं। काफ़ी लोगों ने बहुत सारी इसकी वीडियोस देखी हैं और वो कंफ्यूज हो जाते हैं कि क्या इसका ट्रांसपेरेंट कलर होगा, ब्राउन कलर होगा या पिंक कलर होगा। तो मैं यहाँ पर आपको ये बात क्लियर करती हुई चलूँ, अगर आप फ्रेश रोजमेरी लीफ से बना रहे हैं तो इसका कलर ब्राउनिश या लाइट पिंकिश ही होगा। लेकिन अगर आप ड्राइड रोजमेरी लीफ से बना रहे हैं तो इनिशियली जब आप इसे बॉईल करेंगे तो इसका कलर इस तरीके से कुछ लाइट ब्राउनिश या गोल्डनिश टाइप होगा। जब ये अच्छे से बीस पच्चीस मिनट तक बॉईल हो जाएगा, आप इसे कवर करके रख देंगे। जब कवर करके रखेंगे तो इसका कलर कुछ लाइट पिंकिश में चेंज होना स्टार्ट हो जाएगा। इसे अच्छे से तकरीबन एक से दो घंटे इसी पॉट में रहने देंगे तो इसके जितने भी सारे कंटेंट है वो इस पानी में आ जाएंगे। जब दो घंटे बाद आप इसको देखेंगे, किसी भी स्प्रे बॉटल में शिफ्ट कर लें और फिर आप देखेंगे कि इसका कलर डार्क होना स्टार्ट हो गया है। जब इसे आप बाद में अगले दिन यूज करेंगे तो ये और डार्कर होता जाएगा। इन शॉर्ट, जब आप इनिशियली इसको पकाएंगे तो ये ब्राउन होगा और टाइम गुजरने के साथ साथ ये पिंकिश, रेडिश और देन मरूनिश होने लगेगा। इसका मतलब ये नहीं है कि ये ख़राब हो गया है, इसका मतलब ये है कि सिर्फ ये वक्त गुजरने के साथ साथ अपनी सारी पोटेंसी इस वाटर में कंसंट्रेट करता जा रहा है। चौथा क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि क्या इसे हम सिर्फ स्कैल्प पे लगाएं या इसे हेयर लेंथ पे भी लगाएं और इसके एप्लीकेशन का प्रॉपर वे क्या है। तो मेन इसका काम स्कैल्प पे है, आप इसे स्कैल्प पे ज़रूर अप्लाई कीजिए क्योंकि ये आपके स्कैल्प की ब्लड circulation को इंक्रीज करता है और साथ ही साथ ये आपके डैंड्रफ को भी ख़त्म करता है। लेकिन अगर आप इसे लेंथ पे लगाएंगे तो ये मेरा अपना पर्सनल एक्सपीरियंस है कि ये आपके बाल को बहुत स्मूथ और मैनेजेबल बना देगा। क्वेश्चन नंबर फाइव, क्या rosemary water से डैंड्रफ होता है? तो इससे डैंड्रफ नहीं होता, बल्कि ये डैंड्रफ को फाइट करने में आपकी मदद करता है। लेकिन हाँ, अगर आपने rosemary water लगाया और इसको ड्राई होने का वेट नहीं किया और ड्राई होने से पहले ही आपने हेयर टाई कर लिए तो फिर ये डैंड्रफ ज़रूर कॉज करेगा, क्योंकि डैंड्रफ का मतलब होता है कोई बैक्टीरिया या पैरासाइट्स दूसरे ऑर्गेनिज्म जब आपके स्कैल्प पे फेवरेबल कंडीशन देखते हैं तो वहाँ पे ग्रो करने लगते हैं और आपका स्कैल्प स्केली और इची बनने लगता है। अगर आप बाल को गीला ही टाई करके सो जाएंगे तो वो फेवरेबल कंडीशन देगा बैक्टीरिया को आने का। तो मेक श्योर कि rosemary water या किसी भी किस्म का हेयर सीरम लगाकर आप अपने बालों को अच्छी तरीके से ड्राई होने दें एंड then फिर आप अपने हेयर टाई करके सो जाइए। क्वेश्चन नंबर सिक्स, काफ़ी लोग पूछते हैं कि इसको लगाने का प्रॉपर टाइमिंग क्या है, क्या इसे रात में लगाएं कि दिन में लगाएं? तो आप इसको किसी भी टाइम पे लगा सकते हैं। मेरी रिकमेंडेशन ये होती है कि आप इसे रात में लगाएं, लेकिन सोने से पहले इस बाल को अच्छे से सूखने दें और फिर इसे टाई करके सोएं। आपको कोई भी सर्दी नहीं होगी, कोई भी जुकाम नहीं होगा। लेकिन then again it's up to you, ये आपकी अपनी पर्सनल चॉइस है। आप इसे अगर दिन में भी लगाना चाहते हैं तो दिन और रात से कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ता। अब चलते हैं इसके सातवें और सबसे ज़्यादा पूछे गए सवाल पे, क्या rosemary water लगाने से आपको हेयर फॉल होता है? काफ़ी लोग ये समझते हैं कि rosemary water लगाने से इनिशियली हेयर फॉल होता है। यहाँ पे मैं ये बात बहुत अच्छे से क्लियर करती हुई चलूँ, एज अ डॉक्टर मैं आपको पहले भी ये बात बता चुकी हूँ कि हेयर के बहुत सारे फेजेस होते हैं। जिस फेज में आपका हेयर फॉल होना होता है वो अपने टाइम से ही होगा, कुछ भी लगाने से वो फेस चेंज नहीं हो जाएगा सडनली। हाँ, ये बहुत मुमकिन है कि हो सकता है कि आपको किसी चीज़ से एलर्जी हो और आपका स्कैल्प बहुत सेंसिटिव हो, लेकिन ये हर किसी को नहीं होता, ये बहुत रेयरली और ओकेजनली होता है। अगर आप कोई ऐसे इंसान है जिसका स्कैल्प बहुत सेंसिटिव है, I would recommend कि आप इस rosemary water का पहले पैच टेस्ट कर लीजिए। अगर आपको कोई रिएक्शन या एलर्जी नहीं होती तो इसका मतलब है कि जो आपके सर के बाल झड़ रहे हैं वो rosemary water की वजह से नहीं झड़ रहे हैं। rosemary water से कोई हेयर फॉल नहीं होता, ना इनिशियली ना बाद में। जो भी आपके बाल झड़ रहे होते हैं वो वैसे ही झड़ रहे होते हैं, उसका rosemary water से कोई ताल्लुक नहीं होता। लेकिन अगर आप इससे सेंसिटिव हैं तो I would recommend कि आप इसको यूज़ मत कीजिए। सवाल नंबर आठ, क्या हम इसे ऑयली हेयर पे लगा सकते हैं? तो यहाँ पर बात बहुत गौर से समझने वाली है। वैसे इसे लगाने से कोई नुकसान तो नहीं है, लेकिन जब आपके बाल में ऑलरेडी एक ऑयल की लेयर होगी, जब आप वाटर को लगाएंगे तो वो वाटर आपके स्कैल्प पे एब्जॉर्ब नहीं होगा। आपने अक्सर ये बात नोट की होगी, जब ऑयल और वाटर मिलते हैं तो वो दोनों सेपरेट रहते हैं, आपस में मिक्स नहीं होते। सिमिलरली जब आपके स्कैल्प पे ऑलरेडी पहले से ऑयल मौजूद होगा तो वाटर अंदर एब्जॉर्ब नहीं होगा, वो सिर्फ ऊपर की लेयर पे रहेगा। हाँ, ये आप ज़रूर कर सकते हैं कि पहले आप rosemary water को अप्लाई करें, let it dry for some time and then आप ऑयल अप्लाई करें, क्योंकि जब एक दफ़ा वाटर अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाएगा और आपका स्कैल्प बिल्कुल रेडी हो जाएगा ऑयल के लिए, फिर आप जब इस पे ऑयल लगाएंगे तो ऑयल भी इसमें एब्जॉर्ब हो जाएगा। तो हमेशा वाटर पहले लगाइए और ऑयल बाद में लगाइए।
इसी से मिलता जुलता है क्वेश्चन नंबर नाइन। काफ़ी लोग rosemary water में थोड़े से रोजमेरी एसेंशियल के ड्रॉप्स ऐड कर देते हैं। बहुत ही लॉजिकल बात यहाँ पर है कि रोजमेरी एसेंशियल ऑयल एक ऑयल है, जब वो वाटर में मिलेगा तो वो एक कंसिस्टेंसी नहीं बनाएगा, ऑयल सेपरेट हो जाएगा, वाटर सेपरेट हो जाएगा। तो जो भी आपके स्कैल्प पे जाएगा वो वाटर अलग होके जाएगा और जो कंसंट्रेटेड एसेंशियल ऑयल है वो जाएगा। And this is not advisable कि आप एसेंशियल ऑयल डायरेक्टली अपने बालों में लगाएं। चलते हैं दसवें क्वेश्चन की तरफ। दसवां क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि क्या हमें rosemary water के बाद हमेशा हेयर वॉश करना है? तो जी नहीं, आप जब भी rosemary water लगाएंगे उसके बाद सूखने दें इसे और आप देखेंगे कि आपके बाल बिल्कुल बैक टू नॉर्मल हो गए हैं, बिल्कुल भी स्टिकी नहीं होगा, बिल्कुल भी ग्रीजी नहीं होगा। आपको इसके बाद हेयर वॉश करने की बिल्कुल भी नीड नहीं है। हाँ, ये ज़रूर आप कर सकते हैं कि जिस दिन आप नॉर्मल हेयर वॉश कर रहे हैं उसके बाद जो आखिरी रिंस आप लेंगे, जो आखिरी पानी आप अपने सर पे डालेंगे, वो आप rosemary water का डाल सकते हैं। लेकिन एज पर से rosemary water के बाद आपको सर धोने की, बाल धोने की बिल्कुल भी नीड नहीं है। Eleventh question is, can we use rosemary water daily? क्या हम इसे डेली इस्तेमाल कर सकते हैं? बिल्कुल आप इसे डेली इस्तेमाल कर सकते हैं और ये अच्छा है कि जितना आप इसको इस्तेमाल करेंगे इसके पोटेंट बेनिफिट आपको मिलते रहेंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कि इसको प्रॉपरली स्टोर करने का तरीका क्या है और हम इसे कितने टाइम तक चला सकते हैं। तो आप इसे हमेशा फ्रिज के अंदर स्टोर करेंगे, डिपेंड कि आप कौन से इलाके में रहते हैं, आपके यहाँ का मौसम और वेदर कैसा है। कहीं कहीं पे ये पंद्रह दिन भी चल जाता है, लेकिन I would recommend कि आप इसे हफ्ते से ऊपर ना यूज़ करें। एक हफ्ते तक का ही बैच बनाएं और इसे वीक तक का ही यूज़ करें। अगर आपको लगता है कि वीक ख़त्म होने वाला है और आपके पास rosemary water बचा है और वो ख़राब नहीं हुआ है, तो आप नहाने के बाद इसको एंड में अपने सर पर as a rinse off use कर सकते हैं। अगर एक हफ्ते के अंदर आप इसे यूज़ कर रहे हैं और आप इसको डेली स्मेल करके देखेंगे, इसमें अपनी एक रोज़ वाटर की, rosemary water की स्मेल होती है विच इज़ परफेक्टली फाइन। लेकिन अगर आप देखते हैं कि इसमें कोई ख़राब स्मेल आ रही है तो please do not use it and discard it. अगर आपको rosemary water या rosemary oil से रिलेटेड कोई और भी क्वेश्चन है तो आप मुझे बिल्कुल पूछ सकते हैं। मैंने एक प्लेलिस्ट भी बनाई है रोजमेरी के बारे में, आप चाहें तो वो भी जाके देख सकते हैं। आपको इस बारे में सारी डिटेल इसमें मिल जाएगी। मैं आपसे मिलती हूँ इन वीडियोज़ में। Till then, bye bye.